हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे। वेलकम है आपका मेरे चैनल Working Woman's Kitchen में। और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही स्पेशल सब्जी जिसे कहते हैं aloo ki katli. तो जब कुछ ना समझ में आए तो इस aloo katli सब्जी को बनाएं और ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी बनने वाली सब्जी है। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी रेसिपी को। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने लिए हैं आलू। ये मैंने 250 ग्राम आलू लिए हैं। इनको मैंने अच्छे से पील कर लिया है और पानी में भिगो दिया था ताकि इनका रंग चेंज नहीं हो, वरना तो इसका स्टार्च निकलता है और उसकी वजह से इसका ऊपर की जो लेयर है वो काली हो जाती है। इसको बस इस तरह से आप कट कर लेना है। तो देखिए जो पीसेस हैं इनको गोल गोल कट करना है और इसको बहुत मोटा या बहुत पतला नहीं कट करना है। तो पहले हम लोग सभी आलू को कट कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए ये आलू कट हो गए हैं और इसका मैंने एक इक्वल ही शेप सारे पीसेस का रखा है, बहुत मोटा या पतला नहीं। अब मैंने लिया है एक प्रेशर कुकर, इसमें हम लोग डाल देंगे ऑयल। तो यहाँ पे मैं Mustard Oil का यूज़ कर रही हूँ कि इसमें Mustard Oil में ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर मैंने टू tbsp के करीब ऑयल को यूज़ किया है। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है। ऑयल गर्म हो चुका है तो अब मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ की प्याज ली है, उसको चॉप करके इसमें डाल दिया है। अब हमें प्याज को गोल्डन होने तक के फ्राई करना है, डार्क ब्राउन नहीं करना है। तो इसको मैं स्टर करते हुए गोल्डन होने तक के फ्राई कर लेती हूँ। बीच बीच में चलाते रहिए ताकि ये अच्छे से गोल्डन हो जाए। तो प्याज गोल्डन होना शुरू हो गई है। तो अब प्याज हल्की सी गोल्डन हो गई है तो मैं यहाँ पे डाल दूंगी वन फोर टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच के करीब इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। अगर आप स्पाइसी कम खाना चाहें तो इसको कम कर सकते हैं क्वांटिटी को। और आप ये अगर सब्ज़ी स्पाइसी सी बनाएंगे तो ये मसालेदार स्पाइसी सी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इसको हमने हल्का सा स्टर कर लिया है और इसको पका लिया। अब साथ ही में मैंने इसमें डाल दिए हैं टमाटर। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर को चॉप करके डाला है, पांच हरी मिर्च को कट करके डाल दिया है, आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ मैं। और टमाटर के बाद नमक डालने से टमाटर जल्दी टेंडर होते हैं। तो अब मुझे टमाटरों को थोड़ा सा टेंडर होने तक के पका लेना है। तो एक मिनट तक की मैं इसको मीडियम फ्लेम पे पका लूँगी, जिससे टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे और एक अच्छी सी इसकी ग्रेवी सी तैयार हो जाएगी। क्योंकि ये जो सब्ज़ी होती है ना, ये गीली गीली हल्की सी ग्रेवी वाली अच्छी लगती है, लेकिन ये बहुत ही हल्के मसाले की बनती है तो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से ये प्रेस हो रहे हैं। तो अब मैं इसके बाद इसमें डाल दूंगी आलू। तो आलू का जितना भी पानी था मैंने सारा स्ट्रेन कर लिया है। अब आलूओं को हमें इन टमाटर के साथ थोड़ा सा सौते करते हुए पका लेना है। तो एक मिनट के लिए ये मसाले के साथ आलू को भी पका लेंगे।
इससे आलू में बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। और इसके बाद देखिए ये आलूओं का कलर कितना प्यारा हो गया है, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। तो टमाटर सभी अच्छे से मिल गए हैं आलू के पीसेस में और एक मिनट हो गया है मुझे इसको टमाटर के साथ पकाते हुए। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी पानी। तो पानी मैं यहाँ पर आधा कप ऐड कर रही हूँ, जिससे ये आलू गल जाएंगे और एक अच्छी सी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा गीली सब्ज़ी पसंद करें तो पानी की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। और अब मैं इसके ऊपर लगाती हूँ लिड और बस एक विसल आने से पहले ही हमें प्रेशर कुकर को बंद कर देना है, क्योंकि आलू बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो एक विसल आने से पहले मैंने बंद कर दिया था। तो ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट aloo ki katliyan तैयार हो गई हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये गल गए हैं आलू या नहीं। तो ये देखिए बहुत आसानी से ये टूट रहे हैं और बहुत ही यमी सी ये सब्ज़ी तैयार हो गई है। अब इसको ऊपर से लास्ट में धनिया से ज़रूर गार्निश करें, क्योंकि धनिया की खुशबू इस सब्ज़ी में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो बस धनिया को मैंने चॉप करके रखा था, एक मुट्ठी के करीब इसमें धनिया ऐड कर दी है। और अब इसको आप गर्मा गर्म सब्ज़ी को घी लगी रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी सर्व करिए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो मैं अब इसको सर्व करती हूँ गर्मा गर्म पराठों के साथ। तो आप भी इसे बनाएं और एंजॉय करें। और वीडियो अगर मेरी पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching this video.